आज हम बताएंगे कि दूद में मिलावट के बारे में आप कैसे जान सकते हैं पहले तो दूद में सिर्फ पानी की मिलावट होती थी लेकिन आजकल तो यूरिया मिलाया जा रहा है, स्टार्च मिलाया जा रहा है, डिटर्जेंट मिलाया जा रहा है, सिंथेटिक दूद बनाया जा रहा है तो इन सब को आप कैसे जान सकते हैं कि आपका दूद असली है या मिलावती है सबसे पहले बात कर लेते हैं पानी की मिलावट की देखिए अगर आपके दूद में पानी है तो आपको क्या करना है कैसे जानना है एक टाइल का टुकडा ले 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 आप या एक फर्ष थोड़ा सा स्लोपी फर्ष ले उसमें एक बूंद दूद की टपका दें दूद टपकेगा और बहेगा अगर वहाँ पर एक लाइन पड़ जाती है दूद की थोड़ी सी सफेद लाइन आपको दिखेगी तो आपका दूद असली है अगर नकली दूद होगा तो वह एकदम से बह जाएगा पीछे कोई स्पॉंट में छोड़ेगा यानि कि उसमें पानी की मिलावट है अब दूसरी सबसे बड़ी और खतरनाक चीज़ आती है कि आजकल दूद में यूरिया की मिलावट हो रही है अब यूरिया की मिलावट को आप कैसे जाग सकते हैं कटोरी में थोड़ा दूद लीजे और अरहर की दाल को पीस कर उसका पाउडर बना लीजे अब ये पाउडर आप दूद में डाल दीजे पाँच मिनिट तक इसको पड़े रहने दीजे अगर पाँच मिनिट बाद दूद का रंग लाल हो जाता है तो आप समझ लीजे कि आपके दूद में यूरिया की मिलावट की गई है अगर दूद असली है और यूरिया नहीं है तो उसका रंग नहीं बन लेगा इसी तरह से दूद में डिटरजेंट की मिलावट होती दिटरजन्ट की मिलावट को जाचने के लिए आपको क्या करना है दो उग्लियों के बीच में थोड़ा सा दूद लें और उसको इस तरह से मसलें मसलने पर आपको साबुन जैसी फील आएगी थोड़ा सा ऐसा लगेगा कि जैसे आप साबुन को मसलते हैं तो किस तरह से फील आती है वैसी फील आएगी थोड़ी स्मेल भी वैसी आएगी वैसे जो डिटरजन्ट वाला दूद होता है वो हलका सा थोड़ा पीली तरफ को होता तूड़का रंग हलका सा पीला होता है, लेकिन वो नॉर्मल आफों से आपको पता नहीं चलता है। एक तरीका और भी है कि आप एक बरतन में या एक test tube ले लें उसमें थोड़ा दूद डालें और उसमें पानी मिलाएं और पानी मिलाकर हलका हलका सा उसको हिलाएं अगर इसमें detergent मिला हुआ होगा तो उपर थोड़ा थोड़ा जाग बनने लगेगा तो उगलियों से आप पता कर सकते हैं और अगर ये जाग बन रहा है तो आप जान लें कि आपके दूद में detergent है तीसरी जो दूद में मिलावट होती है वो होती है starch की अब starch की मिलावट को आप कैसे पकड़ें देखिए किसी भी medical shop में जाईए कैमिस shop में जाईए iodine ले लिजे चाहे tincture iodine ले लिजे किसी भी तरह का iodine ले ले लिजे easily available है अब आप दूद ले एक बरतन में और उसमें एक दो बूंद iodine की डाल दे पांच मिनिट रुकें अगर blue color आ जाता है तो आप समझ लीजे कि आपके दूद में starch की मिलावट की गई है अगर color पीला रहता है तो ये समझ लीजे कि जो दूद आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो असली है